हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं दयालबाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के एडमिशन फॉर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप इस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो कैसे एडमिशन्स होगा ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो ध्यान रखना है, जो भी अपडेट होगा आपको इसी यूनिवर्सिटीज़ की साइट पे देखने को मिलेगा। इसको लेकर आपको पता है टाइम टू टाइम अपडेट्स आते रहते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अगर आप नोटिस एंड डाउनलोड वाले सेक्शन में जाएंगे तो आप लोगों के डाउट्स आ रहे थे इस पर वीडियो बनाने को देखो तो यहाँ पर देखिए एडमिशन नोटिस का जो है यहाँ पे आ गया है for under graduate course C U twenty twenty four. Just आपको इस नोटिस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस नोटिस पे क्लिक करेंगे इसका पीडीएफ जो है डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पे आप देखिए एडमिशन नोटिस दे दिया गया अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि एडमिशन जो है यूजी प्रोग्राम में कैसे होना है, सी यू एट के थ्रू होना है। तो अगर आप इस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको सी यू एट का entrance देना ही पड़ेगा। यहाँ पे देखिए, as per the recent notification of Ministry of Education, Government of India for admission to various under graduate program offered by the institute, all eligible candidates are advised mandatory to appear in the CUET 2024 to be conducted by the NTA। और लास्ट डेट जो फॉर्म फिल करने की वो है ट्वेंटी सिक्स मार्च तक के जो है लास्ट डेट है। जहाँ तक है डेट एक्सटेंड होगी तो उसको लेकर भी आपको जो है परेशान नहीं होना। अगर किसी वजह से आपका फॉर्म्स रह जाता है तो आपको अपडेट रहने की ज़रूरत है। जो भी अपडेट्स आएगा आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। अब जो ज़रूरी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है वो ये, सबसे पहले आपको ध्यान रखना है सी यू एट के फॉर्म में जब आप फिल करेंगे तो आपको इस यूनिवर्सिटीज़ को और उस कोर्स को भी सिलेक्ट करना है जिसमें आपको एडमिशन लेना है और Eligibility क्राइटेरिया आपको जो है एनटीए की साइट्स पे ही देखने को मिल जाएगा। चलिए मैं आपको जो है साइट्स पे ले चलता हूँ एनटीए की। तो हम यहाँ पर जो है एनटीए की साइट्स पर आ गए हैं। C U at U G N T A की जब आप साइट्स पर आएंगे तो यहाँ पे आप मेन्यू वाले सेक्शन में यूनिवर्सिटीज़ में आप जो है देख पाएंगे। यहाँ पे आपको जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़, उसके बाद आपको ये डीम्ड यूनिवर्सिटीज़, सारी चीज़ें आपको यहीं देखने को मिलेगी। ठीक है, तो मैं आपको इसमें जो है दिखा देता हूँ क्या चीज़ें आपको किस किस तरीके से करना है। ठीक है, तो इसमें से आपको हर चीज़ें अच्छे से देख लेनी है। ध्यान रखना जितना भी अपडेट्स होगा सारा अपडेट आपको यहीं पर देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे पूरी पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ की आपको यहाँ पे एक एक करके सारी लिस्ट दी हुई है। तो आपको इसको जो है स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करके जो है आपको इसमें जो है चेक करना है दयालबाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स और उसके बाद आपको क्या कर लेना है, उस पर क्लिक करना है। चलिए हम देख लेते हैं। तो हम ये दयालबाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स पे आ गए। अब यहाँ पे देखिए, जैसे अब B A honours arts in home science में आपको एडमिशन लेना है तो आपको ध्यान रखना है जनरल टेस्ट आपने चूज़ करना है। अगर आपने वो नहीं चूज़ करा तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। म्यूजिक्स के लिए भी जनरल टेस्ट यहाँ पे हर कोर्स का दे रखा है। B A honours English studies में जनरल टेस्ट हिंदी के लिए, जनरल टेस्ट संस्कृत के लिए भी जनरल टेस्ट आपको चूज़ करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ज़्यादातर जो है रिक्वायरमेंट जनरल टेस्ट की है। और इन सब के जनरल टेस्ट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखने हैं आपको चैनल्स पे अपलोड है, आप देख सकते हैं। और भी वीडियोस चैनल्स पे अपलोड कर दी जाएगी जो जो पेपर्स रह गए हैं। ठीक है, आपको आगे जो भी अपडेट्स आएगा सारे अपडेट्स आपको वीडियो बना के बता दी जाएंगे। Thank you.